Hey guys, Ashok here and welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज जो है हम आप लोगों के लिए साइंस से रिलेटेड 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का Practice Set लेकर आए हैं। और फ्रेंड्स, ये जो Practice Set है ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट Practice Set है। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आइए फिर पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन है कि धारिता का मात्रक क्या होता है। तो इसके ऑप्शन है फैरेड, हेनरी, कैल्विन या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए, धारिता को इंग्लिश में कैपेसिटेंस भी बोलते हैं। और फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो धारिता का जो मात्रक होता है ये फैरेड होता है। और फ्रेंड्स धारिता को जो है कैपिटल सी से डिनोट करते हैं। और फ्रेंड्स इसका फार्मूला होता है C equal Q by V, जहां क्यू जो है चार्ज है और वी जो है ये वोल्टेज है। तो फ्रेंड्स धारिता का मात्रक होता है फैरेड। फिर सेकंड क्वेश्चन है, ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई क्या होती है। तो इसके ऑप्शन है पारसेक, डॉब्सन यूनिट, किलोमीटर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो फ्रेंड्स ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई का नाम है डॉब्सन यूनिट। और फ्रेंड्स इसे जो है कैपिटल डी और कैपिटल यू से डिनोट करते हैं। आई मीन इसे जो है डी यू से डिनोट करते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आया है ओजोन परत। तो देखिए ओजोन परत जो है ये सूर्य से जो अल्ट्रावायलेट किरणें आती है उससे जो है हम लोगों को ये बचाता है। और फ्रेंड्स आपके एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि ओजोन परत जो है ये वायुमंडल के किस मंडल में पाया जाता है। तो इसका आंसर होगा समताप मंडल में। तो ओजोन परत जो है ये वायुमंडल के समताप मंडल में पाया जाता है। और फ्रेंड्स इसे इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेटोस्फीयर। फिर थर्ड क्वेश्चन है, क्यूसेक किसको मापने की इकाई होती है। तो इसके ऑप्शन है जल की शुद्धता को, जल प्रवाह की दर को, जल की गहराई को या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो क्यूसेक जो है ये जल प्रवाह की गति को मापता है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, तेल का एक बैरल कितने लीटर के बराबर होता है। तो इसके ऑप्शन है 200 लीटर, 90 लीटर, एक सौ उनसठ लीटर या 100 लीटर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो फ्रेंड्स तेल का जो एक बैरल होता है ये एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है। तो फ्रेंड्स जैसे आप लोग हमेशा ये न्यूज में देखते होंगे कि तेल जो है इतने रुपए बैरल जो है बढ़ गया है। तो फ्रेंड्स यही जो बैरल है ये एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है।
फिर क्वेश्चन नंबर फाइव है, परिस्थितिकी दबाव की इकाई क्या होती है? आई मीन एटमॉस्फेरिक प्रेशर की इकाई क्या होती है? तो इसके ऑप्शन है मिलीग्राम, नाट, जूल या बार। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो पारिस्थितिकी दबाव की इकाई जो है ये बार होता है। तो फ्रेंड्स ये जितने भी क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप जो है इस Practice Set को एक बार देख लेते हैं तो ये जो है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अच्छे नंबर दिलाने में आपका मदद करेगा। फिर आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विद्युत धारा की SI मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है केल्विन, एम्पेयर, कैंडेला या मोल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि विद्युत धारा की SI मात्रक जो है ये एम्पेयर होता है और विद्युत धारा को इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रिक करंट। फिर आइए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, ज्योति तीव्रता का SI मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है केल्विन, एम्पेयर, कैंडेला और मोल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो ज्योति तीव्रता का SI मात्रक होता है कैंडेला। और फ्रेंड्स ज्योति तीव्रता को इंग्लिश में बोलते हैं ल्यूमिनस इंटेंसिटी। तो इसके साथ में जो है आप इसके स्पेलिंग को भी याद रखिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में कभी-कभी ऐसे भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर आइए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट है, आवृत्ति का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है केल्विन, हेनरी, कैंडेला, हर्ट। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि आवृत्ति का जो मात्रक होता है ये होता है हर्ट। और फ्रेंड्स आवृत्ति को इंग्लिश में फ्रीक्वेंसी कहते हैं और कैपिटल एच और स्मॉल जेड से जो है इसे डिनोट करते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन है, पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है केल्विन, हेनरी, कैंडेला या न्यूटन प्रति मीटर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि पृष्ठ तनाव का मात्रक जो है न्यूटन प्रति मीटर होता है। फ्रेंड्स पृष्ठ तनाव का इंग्लिश होता है सरफेस टेंशन। फिर आइए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन है, विद्युत आवेश आई मीन इलेक्ट्रिक चार्ज का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है केल्विन, हेनरी, कुलम्ब या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो विद्युत आवेश का जो मात्रक होता है ये होता है कूलम्ब। फिर क्वेश्चन नंबर इलेवन है, ताप का SI मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है केल्विन, हेनरी, फ़ारेनहाइट या सेल्सियस। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि ताप का SI मात्रक होता है केल्विन। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपके एग्जाम में ये पूछा जाए कि ताप का मात्रक क्या होता है, आई मीन यहाँ से जो है SI अगर हटा दिया जाए, पेपर में ऐसे क्वेश्चन पूछे कि ताप का मात्रक क्या होता है, तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा सेल्सियस भी होगा, फ़ारेनहाइट भी होगा और केल्विन भी होगा। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया है ये पूछा गया है कि ताप का SI मात्रक क्या होता है, तो इसका आंसर होगा केल्विन। तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, विभवांतर आई मीन पोटेंशियल डिफरेंस का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है फर्मी, हेनरी, वोल्ट और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट। तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, विद्युत प्रतिरोध आई मीन इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है फर्मी, हेनरी, ओम या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो विद्युत प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। और फ्रेंड्स कभी-कभी आपके एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कि प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है। तो फ्रेंड्स विद्युत प्रतिरोध और प्रतिरोध जब भी एग्जाम में पूछा जाए तो इन दोनों का मात्रक होता है ओम। तो आप लोग जो है इसमें जरा सा भी कंफ्यूज मत होइएगा। और फ्रेंड्स आपके एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कि ओम्स लॉ क्या होता है, तो इसका फार्मूला होता है V equal I into R. अगर प्रतिरोध का पूछा जाए तो R equal V upon I होता है, जहां आर आपका प्रतिरोध होता है, V voltage और I current होता है। फिर आइए क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 14 है, तरंग दैर्ध्य का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है एंगस्ट्राम, हेनरी, ओम या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा। आई मीन तरंग दैर्ध्य का मात्रक होता है एंगस्ट्राम और तरंग दैर्ध्य को इंग्लिश में बोलते हैं वेव लेंथ। तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा। और फ्रेंड्स आपके एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कि एक एंगस्ट्राम बराबर कितना मीटर होता है, तो एक एंगस्ट्राम बराबर होता है ten to the power minus ten metre. और इसके साथ ही आपके एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कि एक माइक्रॉन बराबर कितने मीटर के बराबर होता है, तो एक माइक्रॉन बराबर ten to the power minus six metre के बराबर होता है। तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर 15 है, ध्वनि की प्रबलता का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है डेसिबल, हेनरी, ओम या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो ध्वनि की प्रबलता का मात्रक होता है डेसिबल। और फ्रेंड्स डेसिबल को जो है डीबी से डिनोट करते हैं, यहाँ पर डी जो है स्मॉल में रहता है और बी जो है कैपिटल में होता है। और फ्रेंड्स ध्वनि की प्रबलता को इंग्लिश में बोलते हैं इंटेंसिटी ऑफ साउंड। तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिए। और फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि हमने अपने इसी चैनल पर इस टॉपिक पर वीडियो बनाया था कि प्रमुख लेखक एवं उनकी रचनाओं को याद करने का trick. तो फ्रेंड्स इसमें जो है हमने लगभग 500 लेखकों की प्रमुख रचनाओं को कवर किया है। तो आप लोग जो है इस वीडियो को जरूर जाकर देखिएगा। और इसमें जो है हमने एक एक लेखक की एक एक रचनाओं को ट्रिकी मेथड से याद करने का trick बताया है। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को जाकर देखिएगा और इस वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा। फिर आइए क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 16 है, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है तो इसके ऑप्शन है डेसिबल, हेनरी, ओम या डायोप्टर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो लेंस की क्षमता I mean power of lens का मात्रक होता है डायोप्टर होता है। तो फ्रेंड्स आपके एग्जाम में यहाँ से ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है है कि पावर ऑफ लेंस और फोकल लेंथ में रिलेशन क्या होता है। तो आपको बता दें कि पावर ऑफ लेंस जो है ये फोकल लेंथ के इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है, I mean P equal one upon F होता है। तो ये चीज़ भी आप लोग इसके साथ में याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, पदार्थ का परिमाण का SI मात्रक क्या होता है। तो इसके ऑप्शन है डेसिबल, हेनरी, मोल या डायोप्टर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो पदार्थ का परिमाण का SI मात्रक होता है मोल। फिर क्वेश्चन नंबर एटीन है, और फ्रेंड्स आपको बता दें कि पदार्थ का परिमाण का इंग्लिश होता है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर एटीन है, एक अश्वशक्ति कितने वाट के बराबर होता है, आई I mean mean, एक हार्स पावर जो है कितने वाट के बराबर होता है। तो इसके ऑप्शन है सात सौ छियालीस वाट, आठ सौ पचास वाट, छः सौ पचास वाट या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो एक हार्स पावर जो है ये सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। फिर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, प्रदीपन आई मीन इल्यूमिनेंस का मात्रक क्या होता है। तो इसके ऑप्शन है केल्विन, हेनरी, लक्स या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो प्रदीपन का मात्रक होता है लक्स। तो ये भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, चुंबकीय अभिवाह आई मीन मैग्नेटिक इंडक्शन का मात्रक क्या होता है। तो इसके ऑप्शन है केल्विन, टेस्ला, वेबर या इनमें से कोई। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो चुंबकीय अभिवाह का मात्रक होता है वेबर। तो फ्रेंड्स अगर आप सबको वीडियो पसंद आता होगा तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। फिर आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए। नंबर ट्वेंटी वन है, प्रेरकत्व आई मीन इंडक्शन का मात्रक क्या होता है। तो इसके ऑप्शन है केल्विन, हेनरी, वेबर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर होगा। तो प्रेरकत्व का मात्रक होता है हेनरी। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपके एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रेरकत्व जो है ये कितने प्रकार के होते हैं। तो ये जो है ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सेल्फ इंडक्शन, एक होता है म्यूचुअल इंडक्शन। तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, खाने से मिलने वाली ऊर्जा को किसमें मापा जाता है। तो इसके ऑप्शन है केल्विन, हेनरी, वेबर या कैलोरी में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो खाने से मिलने वाली ऊर्जा को जो है कैलोरी में मापा जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, कार्य करने की दर I mean rate of work done को क्या कहा जाता है? तो इसके ऑप्शन है डेसिबल, हेनरी, क्षमता या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि कार्य करने की दर को जो है क्षमता कहते हैं, आई मीन पावर कहते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है? तो इसके ऑप्शन है ten to the power nine metre के, या ten to the power minus six metre के, या ten to the power minus nine metre के, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर होगा। तो एक नैनोमीटर बराबर होता है ten to the power minus nine metre के। तो फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, नाभिकीय त्रिज्या आई मीन न्यूक्लियर रेडियस की सर्वाधिक सही इकाई क्या होती है? तो इसके ऑप्शन है केल्विन, फर्मी, हेनरी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो आपको बता दें कि नाभिकीय त्रिज्या का सर्वाधिक जो सही इकाई होता है इसका नाम है फर्मी। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि नाभिकीय त्रिज्या का जो मात्रक होता है ये होता है फर्मी। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि एक प्रकाश वर्ष कितने मीटर के बराबर होता है? तो इसके ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है 9.46 गुणे ten to the power fifteen metre के, और ऑप्शन नंबर बी है 9.12 गुणे ten to the power twenty metre के, ऑप्शन नंबर सी है 9.14 गुणे ten to the power thirty metre के, या तो ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो एक प्रकाश वर्ष जो है ये 9.46 गुणे ten to the power fifteen metre के बराबर होता है। और फ्रेंड्स अगर यही पूछ ले कि एक प्रकाश वर्ष कितने किलोमीटर के बराबर होता है, तो इसका आंसर होगा 9.46 गुणे ten to the power twelve metre के बराबर होता है। फिर आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, एक पार्सेक कितने प्रकाश वर्ष के बराबर होता है? तो इसके ऑप्शन है two point five four light year के, या four point five zero light year के, या three point two six light year के, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो एक पार्सेक जो है ये three point two six light year के बराबर होता है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, एक पार्सेक कितने मीटर के बराबर होता है? तो इसके ऑप्शन है, तो इसके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए है थ्री पॉइंट जीरो एट गुणे ten to the power sixteen metre के, ऑप्शन बी है टू पॉइंट वन जीरो गुणे ten to the power sixteen metre के, ऑप्शन सी है थ्री पॉइंट जीरो एट गुणे ten to the power nineteen metre के, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। तो एक पार्सेक जो है ये 3.08 गुणे ten to the power sixteen metre के बराबर होता है। फिर क्वेश्चन नंबर 29 है, एक मील में कितने किलोमीटर होते हैं? तो, तो इसके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है 1.5043 किलोमीटर, ऑप्शन बी है 1.852 किलोमीटर, ऑप्शन सी है 1.60934 किलोमीटर और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो एक मील में जो है 1.60934 किलोमीटर होता है। और फ्रेंड्स मील को जो है इंग्लिश में माइल भी कहते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी है, एक नाटिकल मील में कितने किलोमीटर होते हैं? तो इसके ऑप्शन है 2.5 या 1.852 या 1.9 या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो एक नाटिकल मील में जो है 1.852 किलोमीटर होते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर 31 है कि एक खगोलीय इकाई आई मीन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट किनके बीच की दूरी है? तो इसके ऑप्शन है पृथ्वी और सूर्य के बीच की, या पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की, या सूर्य और चंद्रमा के बीच की, या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो एक खगोलीय दूरी जो है ये पृथ्वी और सूर्य के बीच दूरी होती है। फिर क्वेश्चन नंबर 32 है कि एक खगोलीय इकाई कितने मीटर के बराबर होता है? तो इसके ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है 1.495 गुणे ten to the power eleven metre के, ऑप्शन बी है 1.495 गुणे ten to the power nineteen metre के, ऑप्शन सी है 1.495 गुणे ten to the power twenty metre के, या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो एक खगोलीय इकाई जो है ये 1.495 गुणे ten to the power eleven metre के बराबर होता है। फिर क्वेश्चन नंबर 33 है, एक प्रकाश वर्ष कितने खगोलीय इकाई के बराबर होता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो एक प्रकाश वर्ष जो है ये तिरसठ हजार दो सौ इकतालीस खगोलीय इकाई के बराबर होता है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 34 है कि एक बैरल कितने लीटर के बराबर होता है? तो इसके ऑप्शन है एक सौ उनसठ लीटर, 200 लीटर, 250 लीटर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो एक बैरल जो है ये एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है। फिर आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 35 है कि एक न्यूटन कितने डायन के बराबर होता है? तो इसके ऑप्शन है ten to the power five dyne के, या ten to the power seven dyne के, या ten to the power nine dyne के, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो एक डायन जो है तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि एक न्यूटन में जो है ten to the power five dyne होता है। और आपके एग्जाम में अगर ये पूछे एक न्यूटन में कितने डाइन होते हैं तो इसका आंसर होगा ten to the power five dyne. लेकिन अगर आपके एग्जाम में ये पूछ ले कि एक डाइन बराबर कितने न्यूटन के बराबर होता है तो इसका आंसर होगा ten to the power minus five newton के। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि एक जूल कितने अर्ग के बराबर होता है, तो इसके ऑप्शन है ten to the power seven erg, ten to the power eight erg के, या ten to the power nine erg के, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो एक जूल जो है ये ten to the power seven erg के बराबर होता है। अगर फ्रेंड्स आपके एग्जाम में ये पूछ ले कि एक अर्ग जो है कितने जूल के बराबर होता है तो इसका आंसर होगा ten to the power minus seven erg के। और फ्रेंड्स आपको बता दें कि ये जो जूल है, अर्ग है, ये जो है, ये सब जो है ये ऊर्जा के इकाई हैं। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि एक किलो वाट घंटा कितने जूल के बराबर होता है, तो इसके ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है थ्री पॉइंट सिक्स गुणे ten to the power six joule के, ऑप्शन बी है थ्री पॉइंट सिक्स गुणे ten to the power nine joule के, ऑप्शन सी है थ्री पॉइंट फाइव गुणे ten to the power five joule के, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो एक किलोवाट घंटा जो है ये थ्री पॉइंट सिक्स गुणे ten to the power six joule के बराबर होता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है चुंबकीय प्रेरण आई मीन मैग्नेटिक इंडक्शन का मात्रक क्या होता है, तो इसके ऑप्शन है हेनरी, टेस्ला, वेबर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो फ्रेंड्स चुंबकीय प्रेरण का जो मात्रक होता है ये होता है टेस्ला। तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है कि पास्कल किसकी इकाई होती है, तो इसके ऑप्शन है तरंग दैर्ध्य, ताप, दाब या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो पास्कल का जो इकाई होता है ये होता है दाब। और फ्रेंड्स दाब का फार्मूला होता है P बराबर एफ बाई ए, जहाँ एफ फोर्स है और ए जो है ये एरिया है। और फ्रेंड्स दाब का SI मात्रक होता है बार, और एक बार बराबर होता है ten to the power five pascal. तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी है एक किलोवाट घंटा किसकी इकाई होता है, तो इसके ऑप्शन है केल्विन, हेनरी, ऊर्जा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो एक किलोवाट घंटा जो है ये ऊर्जा का इकाई होता है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि लंबाई का SI मात्रक क्या होता है, तो इसके ऑप्शन है मीटर, सेकंड, केल्विन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो लंबाई का SI मात्रक होता है मीटर। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है द्रव्यमान का SI मात्रक क्या होता है, तो इसके ऑप्शन है ग्राम, किलोग्राम, केल्विन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि द्रव्यमान को इंग्लिश में मास कहते हैं और इसका SI मात्रक होता है किलोग्राम। फिर क्वेश्चन नंबर 43 है कि समय का SI मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है सेकंड, किलोग्राम, केल्विन, मोल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो समय का SI मात्रक होता है सेकंड। फिर क्वेश्चन नंबर 44 है समतल कोण का SI मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है सेकंड, रेडियन, केल्विन, स्टेरेडियन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो समतल कोण का SI मात्रक होता है रेडियन। और फ्रेंड्स आपको बता दें कि समतल कोण को इंग्लिश में बोलते हैं प्लेन एंगल। फिर क्वेश्चन नंबर 45 है कि बल आई मीन फोर्स का SI मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है न्यूटन, सेकंड, केल्विन या हर्ट। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि बल का SI मात्रक होता है न्यूटन। फिर क्वेश्चन नंबर 46 है दाब आई मीन प्रेशर का SI मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है हेनरी, पास्कल, केल्विन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो फ्रेंड्स दाब का SI मात्रक होता है पास्कल। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 47 है कि शक्ति आई मीन पावर का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है हेनरी, पास्कल, वाट या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो शक्ति का मात्रक होता है वाट। फिर क्वेश्चन नंबर 48 है कार्य का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है हेनरी, केल्विन, जूल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो कार्य का मात्रक होता है जूल। तो फ्रेंड्स हम जो है आप लोगों से अभी वीडियो का लास्ट में एक क्वेश्चन पूछेंगे और जो भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले कमेंट बॉक्स में देगा उस स्टूडेंट के कमेंट को हम अपने नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे और उसे अप्रिसिएट भी करेंगे। फिर क्वेश्चन नंबर 49 है कि ऊर्जा आई मीन एनर्जी का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है हेनरी, ओम, जूल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो ऊर्जा का मात्रक होता है जूल। फिर हमारे वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 50 है ज्योति तीव्रता आई मीन ल्यूमिनस इंटेंसिटी का मात्रक क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है हेनरी, केल्विन, कैंडेला या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो ज्योति तीव्रता आई मीन ल्यूमिनस इंटेंसिटी का मात्रक होता है कैंडेला। तो फ्रेंड्स आई होप कि आप सबको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स फिर चलिए हम आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं और देखते हैं कि कौन स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले कमेंट बॉक्स में देगा। और फ्रेंड्स अगर जो भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले कमेंट बॉक्स में देगा उस स्टूडेंट के कमेंट को हम अपने नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे और उस, और उसे अप्रिसिएट भी करेंगे। तो हमारा क्वेश्चन है कि निम्न में से लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है? तो इसके ऑप्शन है माइक्रोन, नैनोमीटर, एंगस्ट्रॉम, फर्मी मीटर। तो फ्रेंड्स इसका क्वेश्चन जो है आप सबको कमेंट बॉक्स में देना है। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं कि ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। फिर चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।